So hello friends welcome back my channel let's learn English friends जो भी नाइन क्लास का है Verma_s_today निकल गया फ्रेंड्स इसको कर लेने के बाद आपका क्लास नाइन का जो भी स्टूडेंट है, वो अच्छा मार्क्स ले आ पाएँगे। ये आपको सेट ये मॉडल सेट है, जिसे इस मॉडल सेट कहने का मतलब Verma_s_today है, इसके जो किस प्रकार से प्रश्न जो पूछे जाएँगे, वो वो पूरी तरीके से आपका अनुभव हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक देखेंगे और आज हम लोग करने जा रहे हैं इंग्लिश का इंग्लिश का सेट करेंगे। तो इसमें आपको 100% मार्क्स आने का उम्मीद रखते हैं और आपका आएगा। तो आइए हम लोग देखते हैं, ज्यादा हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, आइए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन पे आएँगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स कि क्या क्या करना है इसे। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोग को क्या करना है, कुछ नहीं करना, आपको यहाँ देखना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। देखिए ये है बहु बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर है, ठीक है फ्रेंड्स। जो प्रथम देख सकते हैं आप यहाँ पे लिखा हुआ है प्रथम सर्वाधिक सावधिक या सर्वाधिक सावधिक परीक्षा के लिए है। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स सब आपको यहाँ मिलेगा। तो फ्रेंड्स हम आज डिस्कस करेंगे यहाँ पे इंग्लिश का करेंगे, इंग्लिश ग्रामर करेंगे, जिसे इंग्लिश ग्रामर बहुत आसानी से आप मार्क्स उठा लेंगे और आसानी से पास भी हो सकते हैं इंग्लिश ग्रामर अगर अच्छा रह गया, अच्छा जानते हैं तो। तो आइए हम लोग डायरेक्ट बात करते हैं और इसको थोड़ा सा जिम जूम कर देते हैं ताकि आपका प्रश्न बिल्कुल अच्छा से दिखेगा और इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग देखते हैं इंग्लिश ग्रामर जो है फ्रेंड्स, इसको देखेंगे बहुत अच्छा तरीके से, ठीक है फ्रेंड्स। एकदम इसको करते जाएँगे और देखते जाएँगे कि क्या है इसमें। ओके फ्रेंड्स, बहुत आसान प्रश्न है। तो आइए हम लोग पहला क्वेश्चन से हम लोग को फेस होता है। वीडियो अंत तक देखिए और समझाइए, लास्ट में आपको बहुत अच्छा टिप्स देने वाले हैं आज, ठीक है फ्रेंड्स। और इस टिप्स के माध्यम से आप नाइन क्लास का स्टूडेंट जो भी हैं वो बहुत अच्छा मार्क्स उठा पाएँगे। और ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए हम लोग देखते हैं। तो देखिए जो देखने को हम लोग का मिलता है फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे कि चूज क्या है फ्रेंड्स, ग्रामर, जो ग्रामर वो टेंस, टाइम और टेंस से करने जा रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये टाइम और टेंस से है। और देखेंगे यहाँ क्या है फ्रेंड्स, तो choose the correct, choose the correct option and answer following question. जो यहाँ सही वाला टिक करना है, सही वाला चूज करना है। तो पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आर द बॉयज, क्या है फ्रेंड्स, आर द बॉयज खाली स्थान है, क्या होगा फ्रेंड्स, प्ले होगा, प्लेइंग होगा या है ना प्लेइंग होगा या प्लेज होगा या प्लेड होगा। तो आंसर प्लाइंग होगा। क्यों होगा फ्रेंड्स, यहाँ आंसर दिया हुआ है, देख लीजिएगा आंसर यहाँ क्यों होगा वो कारण देखना है। देखिए कंटिन्यूअस फॉर्म है फ्रेंड्स, कंटिन्यूअस में, इसलिए यहाँ पे आर जब इज एम आर आएगा तो वहाँ वर्ब जो एक्शन होगा वो कंटिन्यूअस में लिखना है या कंटिन्यूअस वाला चूज करना है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है friends he always he always the true. ये जो फ्रेंड्स देखोगे ये क्या होगा, स्पीक होगा, स्पीक्स होगा या स्पीकिंग होगा या स्पोकन होगा। तो फ्रेंड्स ये प्रेजेंट टेंस का आपको नजर आ रहा है, देखिए प्रेजेंट टेंस का है। प्रेजेंट टेंस में हम लोग किसी भी एक्शन के साथ में एस या ई एस जोड़ते हैं। तो देखिए जिसमें एस है या हाँ फ्रेंड्स, तो इसमें देखेंगे, देखिए स्पीक में क्या है फ्रेंड्स, एस है, इसलिए इसको यही आंसर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आगे आइए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। आई है, खाली स्थान है, फ्रेंड्स these days ऐसे लिखा हुआ, तो आपको आंसर यहाँ देखना है इज लर्न होगा या एम लर्निंग होगा या वाज लर्निंग या वाज लर्न। तो आपको देखेंगे फ्रेंड्स जब आई है, यहाँ आई के साथ तो इज लगता नहीं, तो पहला ये कस ख, नहीं होगा, ये कट हो जाएगा। और यहाँ देखेंगे आई के साथ एम लगता है, आई के साथ वाज लगता है, वाज लगता है, ये सही है। लेकिन यहाँ पे these days का बात रहा है, जब these days हो, ये आजकल के बात होगा तो इसका मतलब ये प्रेजेंट के बात है, प्रेजेंट में एम लगता है, I am learning, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। आप कारण समझिए, ये आंसर यहाँ दे दिए हैं, इसका मतलब वो आंसर नहीं देखना, आपको समझना कि आंसर क्यों हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये बहुत अच्छा से कराएँगे फ्रेंड्स, अब then समझते जाइए और आ, आ, सीखते जाइए, कोई दिक्कत नहीं हो। छोटा हो रहा है थोड़ा बड़ा भी कर देते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं, आराम से आपको दिखेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए पूरा बिल्कुल आपको आराम से दिखेगा, इसे कोई दिक्कत का नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, पूरा दिखा दे रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे ए, ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये थोड़ा इसको ये दिखाते हैं, चार का है, थोड़ा स्मॉल कर देते हैं, ठीक है, इसमें आपको ठीक रहेगा। तो देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट फ्रेंड्स है द बर्ड्स अवे. अब देखिए बर्ड्स क्या करेगा, उड़ेगा, और जब यहाँ एक से ज्यादा बर्ड्स के बात हो रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, तो आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, उड़ता है। यहाँ देखो फ्लाइंग होता है, फ्लाइंग तो कंटिन्यूअस होता है, आर यहाँ होना चाहिए, तो आर तो है नहीं, तो कैसे होगा, आर या ओवर होगा। फ्लो तो होगा नहीं, फ्लो भी हो सकता है, फ्लो तो नहीं होगा, क्या ये फ्लो थोड़ी होता है, मीन्स बहता थोड़ी है, ये उड़ता है। तो, तो यहाँ दो ऑप्शन है, देखिए दो। अब यहाँ भी थ्री भी नहीं हो सकता है, क्योंकि, क्योंकि भी थ्री कब आएगा, हैव रहेगा, हेज रहेगा, तभी भी थ्री आएगा ये, ठीक है फ्रेंड्स, या हेड रहेगा तब ये भी कट हो जाएगा, ये भी कट होगा, तो क्या होगा फ्रेंड्स, थर्ड यानी फोर्थ होगा, फ्लू हो जाएगा, यानी चिड़िया उड़ती है, उड़ के चली गई है ना, भाग गई, फ्लू का मतलब चली जाएगी, उड़ गई, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ ही इन मुंबई खाली स्थान है। ही लिव्स होगा वाज लिव्ड होगा इज़ लिव्ड होगा या इज़ बीन लिव्ड होगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का, और जब प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा तो कोई भी ही के साथ में जो वर्ब आएगा वो एस क्या होगा फ्रेंड्स, एस या ई एस के साथ में आएगा। देखिए ई एस आएगा या ई मतलब एस के साथ में आएगा, एस या ई एस साथ में आएगा, कोई भी एक्शन होगा। तो देखेंगे फ्रेंड्स क्या है, देखिए जिसमें एस या ई एस है वही होगा। तो यहाँ देखिए एस है, किसी में है नहीं, तो प्रश्न हमारा एक होगा, मतलब क्वेश्चन ये जो ऑप्शन होगा एक होगा। इसलिए आप ध्यान से देखिए और समझिए, हम समझाने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं अंदाजी मार देंगे तो आंसर हो जाएगा, तो उससे तो आपको एग्जाम में बड़ी दिक्कत होगा। तो देखिए सिक्स में स्लो एंड स्टेडी, मतलब slow and steady the race, race का मतलब दौड़ होता है फ्रेंड्स। क्या होता है यानी स्लो दौड़ो, स्लो एंड स्टेडी, ये दोनों मिलकर होता है, एक शब्द बोलते हैं। स्लो एंड स्टेडी का मतलब धीरे दौड़ो और लगातार दौड़ते रहो, धीरे ही दौड़ो, ऐसा नहीं कि ज्यादा जोर से दौड़ेंगे थक जाएँगे फिर रुक जाएँगे, नहीं, अपना एवरेज बैलेंस बना के, मतलब एक एवरेज में दौड़ना है। हम दस का स्पीड चल रहे हैं, दौड़ रहे हैं तो दस का स्पीड दौड़ते रहो, रुको नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें क्या होगा फ्रेंड्स, देखो स्लो एंड स्टेडी, तो क्या हो जाएगा आपका, ये तो होगा नहीं, ये होगा आपका विंस। ये देखिए फ्रेंड्स स्लो एंड स्टेडी एक सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप तरी, तरीका से यूज किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं। तो आपका आंसर क्या हो गया, थर्ड। देखिए यहाँ थर्ड मेंशन है। आपको यहाँ आंसर देख के नहीं समझना, आपको यहाँ समझना ये है कि हम एग्जाम में किस तरीके से बनाएँगे, वो समझना, कॉन्सेप्ट समझना। ये नहीं कि आंसर है ये तो वही टिक लगा दिए तो इसे गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, रटोगे तो नहीं होगा, यहाँ समझने का बात है। देखिए आप पॉलिटिक्स, देखिए politic, politics a dirty game. अब देखिए यहाँ पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स में एस लगा हुआ है तो आप समझ जाएगा प्लूरल है। प्लूरल नहीं होता, पॉलिटिक्स हो, कोई भी सब्जेक्ट का नाम हो, जैसे पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स हो या इकोनॉमिक्स हो, ये सब फिजिक्स हो, इसमें लास्ट में एस आता है। तो ऐसे जगह में हम लोग एस समझ के नहीं समझ लेंगे कि ये एक से ज्यादा है, वो एक ही है, एक सब्जेक्ट का बात रहा है, मतलब एक, एक ही मतलब सिंगुलर बात कर रहा है, एक सिंगुलर है। तो फ्रेंड्स यहाँ आर तो होगा नहीं, जब सिंगुलर है ये प्लूरल के लिए यूज करते हैं, एक से ज्यादा के लिए, ये भी एक से ज्यादा के लिए यूज करते हैं, ये एक के लिए यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे हेज नहीं होगा, अगर हेज होता तो यहाँ नहीं होता, यहाँ कोई खेलने का एक्शन डालना है तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, is है।
मतलब कहने का मतलब यहाँ एक डर्टी गेम होता है, ठीक है। तो पॉलिटिक्स से क्या है, एक डर्टी गेम है, खेलने का बात नहीं, यहाँ एक गेम है, मीन्स एक पॉलिटिक्स है, एक गेम है। तो आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, यानी आपको इज लगाना है, सिंपल बात समझना है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट में द प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को क्या करना है फ्रेंड्स, फॉर्म ऑफ वर्ब, जो वर्ब का रूप है उसको is at present the children in the garden. आपको यहाँ प्रेजेंट कंटिन्यूअस का फॉर्म का वर्ब यूज करना, यानी ये आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हम लोग भी फॉर क्या यूज करते हैं फ्रेंड्स, भी फॉर यूज करते हैं। भी फॉर क्या यूज करते हैं, भी फॉर। तो आपको भी फॉर ढूंढना है। देखो और चिल्ड्रेन है तो फ्रेंड्स एगो नहीं है, इसका मतलब बच्चे, सभी चिल्ड्रेन, सभी बच्चे के बात कर रहा है। तो देखिए सभी बच्चे के लिए हम लोग क्या करेंगे, आर यूज करेंगे कि इज यूज करेंगे, तो हम आर यूज करेंगे। जहां जहां आर का मतलब प्लूरल यूज करेंगे। देखिए हैज जो है नहीं होगा, यहाँ भी हैव हो सकता है लेकिन यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ खेला नहीं जाता है, खेला जा रहा है। तो आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, मतलब खेल रहे हैं ऐसे होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका आंसर जो आपका सेकेंड हो जाएगा। आंसर देख सकते हैं यहाँ पे। तो आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं नाइन में। देखिए यहाँ प्रेजेंट परफेक्ट फॉर्म में यूज करना है, present perfect form of verb, verb का, वर्ब का जो है प्रेजेंट परफेक्ट के फॉर्म में यूज करना, यानी थर्ड फॉर्म आपको ढूंढना। तो देखिए फ्रेंड्स जहां थर्ड फॉर्म होगा वो होगा। आप देखेंगे ही जो एक पर्सन है तो ही के साथ क्या यूज होगा फ्रेंड्स, आपको तो हैव होगा नहीं, पहला ही कट हो जाएगा। कॉन्सेप्ट समझिए, ठीक है फ्रेंड्स, पहला। दूसरा क्या है कि ये हैज हो सकता है, ठीक है, ये भी देख लेना है कि हैज ऑन, तो ये आंसर सही है, लेकिन इज भी हो सकता है, क्या है कि ही इज ऑन होता है, ये भी हो सकता है, लेकिन आपको यहाँ क्या यूज करना है, प्रेजेंट परफेक्ट में यूज करना है। तो इज कहाँ से आएगा, इज नहीं होगा, यानी हैज आएगा, हैव या हैज आएगा, तो हैज आएगा तो हैज ऑन है, तो आपका सेकेंड सही हो जाएगा, मतलब ऑप्शन टू। आइए फ्रेंड्स टेन देखते हैं, आज दस तक करते हैं, उसके बाद आप लोग को अच्छा लगा होगा तो बताइएगा, तो ऐसा आगे हम फिर कंटिन्यू करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए present perfect continuous form of verb बहुत आसान आसान है, खाली आपको कॉन्सेप्ट समझा देंगे, ठीक हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स इसको ये क्या यूज करना है आपको, इसमें आईएनजी रहेगा और उसके साथ में जो है ना हैव या हैज या ये जो होगा उसके साथ में, यानी इसका मतलब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में आपको यूज करना है। तो देखिए ये है प्रेजेंट परफेक्ट का नहीं है, ये कंटिन्यूअस का, ये भी कंटिन्यूअस का। तो कौन है फ्रेंड्स, ये है, ये भी नहीं है, यानी ये सब कट हो जाएगा, सब ये सब क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये सब कट हो जाएगा। आपका आंसर क्या होगा, थर्ड।
तो इस तरीके से हम लोग आज किए टेन। आगे हम लोग सेट को कंटिन्यू रखेंगे। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और न्यू व्यूअर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको अच्छा इंग्लिश में मार्क्स लाना है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए कि अगला आपको कंटिन्यू करे या नहीं करे। ओके फ्रेंड्स, बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके।